आज से जो हमारा टॉपिक है वो एक इलेक्ट्रिकल सर्किट के बारे में है जिसे हम लोग अपने घरों में इस्तमाल करते हैं इसका नाम है कि 3-phase AC supply 3-phase AC supply एक ऐसा सोर्स है जिसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है प्रोडीस होती है इसे हम लोग जर्नेटर के इंदर इस्तमाल करते हैं किस तरीके से समय करते हों इसे क्यों 3-phase AC supply का नाम दिया गया है इसकी reason यह है कि इसके अंदर हम लोग जो है जब भी जर्नेटर के इंदर हम लोग 3-phase AC supply एस्तमाल करते हैं इसका मतलब यह है कि हम लोग उने तीन कोईल नहीं है, कोईल A, कोईल B and then कोईल C, हमारे पास तीन कोईल होती है, इन कोईल के साथ जो है, हमारे पास दो-दो स्लिप रिंग के पेर्ज होते हैं, नहीं कि हर कोईल के साथ दो-दो स्लिप रिंग के इस तरीके से पेर्ज होते हैं एक slip ring जो है क्वाई के साथ attach होता है जबके दूसर slip ring जो है अठ के साथ ground किया जाता है इसे slip ring S1 कहे लेते हैं और इसे S1- कहे लेते हैं यह slip ring जो S1 है यह हमारे पास क्वाई के साथ connect होता है जबके दूसर slip ring जो है अठ के साथ ground किया जाता है यहां पर इसी तरीके से ये S2 slip ring है और ये S2 dash S2 को हम लोग coil B से connect कर देते हैं और S2 dash जो है उसे हम लोग अठ के साथ ground कर देते हैं similarly जो coil C है इसमें हमार पास जो slip ring है उसे S3 कह देते हैं जो के coil के साथ attach है और S3 dash है जो के हमार पास अठ के साथ ground किया गया है अब इसके बाद क्या होता है 3-3-3 supply में 3 coil इसमाल होती है जो कि 4 terminals का मतलब यह है कि एक terminal जो है हमारे पास इस तरीके से ये A और B ये एक terminal बन जाता है जिसे A, B कह सकते है B से C तक हमारे पास दूसरा terminal आ गया C से D तक हमारे पास तीसरा terminal आ गया और D से A चोथा terminal हमारे पास जो है वो complete हो जाता है तो हमारे पास basically होती तो 3 coils है और 6 slip rings होते हैं और 4 terminals होते हैं और जो slip rings होते हैं वो pairs में होते हैं मतलब कि ऐसा कहलें कि 3 pairs होते हैं या 6 slip rings होते हैं और हर coil के साथ 2 slip rings होते हैं एक coil के साथ attach होता है जबके दूसरा sleeping जो है उसी क्वाई का अच के साथ grounded दिया जाता है तो इस तरीकी से three phase AC supply को three phase AC supply इसलिए कहते हैं कि इसके अंदर basically three quals इस्तेमाल होती है जब इस generator के अंदर हम लोग three phase AC supply इस्तेमाल करते हैं तो उस AC supply के अंदर हमारे पस three quals होती हैं जिसके अंदर हम लोग इस phase AC को कहते हैं कि three phase AC supply है अब क्या होता है चुकि हर कोई जो है एसी source के साथ connect है और हम लोग AC supply के बारे में study कर रहे हैं तो AC supply में क्या होता है कि हर कोई जो है आपना खुछना को स्वाल्टेश प्रोडूस करेगी और यह तीनों क्या है एक दूसरे के साथ 120 डिगरी के एंगल पर इनका phase difference आ जाता है मतलब कि इन phase नहीं होती और जितना इनका phase difference है जिसे आप यह कहते हैं कि इनका phase difference है वह तक्रीबन 120 आ जाता है जो यह कॉटा के लगी होती है तीनों क्याथ इनमें से हर क्याथ जो है वह तक्रीमे इतना क्या था होती है कि यहां तो 230 वो पर वो परडूस कर सकती है हर quail के जो qui है उसके सब 120 किंगल पर आगया पर पहस्ट दिफ्रेंस आजाता है यानिकि इतना इंके तरह मंच पहस्ट पहस्टपर आजाता है तो हिमने जो वाले पर डियुस होता है क्वाई 1 का जो वाले बिवल्कुल ही 0 पर डियुस होता है यायन कि coil A का अगर में वाल्टेज हो तो वो 0 पर डिस होता है coil V का जो वाल्टेज है वो तक्वीबं 120 आ जाता है जो कि 120 पर आता है similarly coil C का वो 240 हो जाता है अगर हमें इनकी जो है इनकी जो वाल्टेज है हमें को वेक्टर डाइगाम से रेप्रेसेंट करों bit, तो यह अमारे पास जो है जो है यह line आ गए इसको ठोडकर से करकर बना देती है,तक हमारे पास voltage का phase difference हम यह समझ आ सके हम से किस तरीके से बना देती है, मैं इस त्रrebके रहते है कि mówi mi, यह स्केट लाईन है उसे हम चर्ण होड़े डिफरेंट कालर से र्यप्रेजन कर लेती है कि वा हमारा पास वाल्टज को इस तरिके से यहाँ पास क्षाइल 2 के डिपोडिशन हे अवलो बार बार चिंठ है यहाँ पास phase 1 के विच्छ कें लेती है यह हमारा पास जो है, यह phase 2 है और अब जो यह नहीं कि phase 1 मतलब कि coil 1 की विड़से जो प्रडूस हो है coil A और phase 2 मतलब कि यहां पर हम लिख लेती है कि coil B अब हमाई पास जो तीसरी phase रहती है तीसरी coil की विड़से प्रडूस है वाला है उसे हम लोग इस तरीके से बना लेती है कि उसके जो voltage है वो कुछ इस तरीके से आता है इस तरीके से तो यह वाला अब जो आ गया है हमाया पास phase 3 आ गई और यह coil C की और से प्रडूस है वाला voltage है इनके दर में जो phase difference है वो हमाया पास 120 का आ जाता है तो इस तरीके से हमाया पास वोल्टेज की डाइग्राम बन जाती है जो हम लोग वर्टर डाइग्राम कहते हैं कि हर जो voltage है वो दूसरे voltage से 180 के एंगल पर आ रहा होता है पहला जो phase difference है यह पहला जो phase आ रहा है इसका voltage तकरीबन 0 होता है दूसरा जो आ रहा होता है यह 120 के एंगल पर आ रहा होता है तो तीसरा है वो तकरीबन 240 यानि कि इसका वोल्ट होता है या उसका आप कहह लीजीए कि जो वोल्टेज का phase difference है वो तकरीबन 240 होता है तो यह जो है थ्री फेसे सप्लाई की इस यहां पर लिख लेते हैं कि इस वक्टर डाइग्राम है थ्री फेसे सप्लाई की अब अगर इसी को मजीद circuit डाइग्राम में convert करना हो तो इसकी circuit डाइग्राम कुछ इस तरीके से होत है कि यह हमारे पास यहां जाता है इसके बाद अगर हम लोग डिफेंट मार्कर यूस करें तो एक साथ थोड़ा सा आगे क्वाइल लगी होती है उसी यहां पर डी यानि कि डी आप कह लीजिए कि यहां पर एक पॉइंट डी होता है जैसे कि हमने बात की ना कि हमारे बात की बी है वो जाके ए से कनेक्ट होता था जैसे कि मैं आपको पीछे दिखाओं के भी हम लोग ने बात की थी स्टार्टिंग के इंडर कि डी को मैंने एंट पे ए से कनेक्ट किया था सिमिलरली जब सके डाइगाम बनानी होती है तो डी जो है वो एक के साथ भी कनेक्ट था और आपने देखा था कि डी जो है वो सी के साथ भी कनेक्ट था इस तरीके से सी यहां पर आ जाता है और उसके बाद हमाई पस क्या आता है कि यह जो डी है इस से एक और वाई इस तरीके से यहां पर आ रही होती है जो कि हमाई पस बी से भी कनेक्ट हो जाती है तो यहां पर हमा करना होता है न गलोज करना होता है इसके बाद यहां से आके हम लोगा ने यह circuit को डिफ्रेंट जो है इस तरीके से और जो बी है यहां पर आकर हमारे पास जो है circuit complete हो जाता है अब हमें यहां पर मालूम है अब जरा एक मिनत पिछले वाल डागाम पर गोर करें जो हमारी starting थी त ि دن रखर एक किसे के पॅन रोगने केृगए कितर और वर दो सब्सक्राइब अर्च भाइव यहां पर ना से किसे कोर्ट ना सब्सक्राइब ना सब्सक्राइब रही मे Nosas Administration ख़ल स्सक्राइब तो E सी सी था कि ऐ जो प्लैज के उपंदे तौर पूरी के अंदर वालंटेज हो से मुझे ख्टाना चाहिए, यह वल्रच कि स्पेस यह ग Abrus की आभी जगाफ खाले चोरे तेसे कॉले का मैं तो उसके बाद क्या होता है कि यहां स्थोरस डाइग्राम को थोड़ा समझी सीधा करना पड़ेगा पहले से मैं कोई के वाल्टेश की बाद कर दोती है अब यह देखा जाएं तो यह हमारा डी के साथ कनेक्ट है हमारा बी जो है वह वह बहुत तो किसीना किसी एक साथ कनेक्ट ठीका ना जैसे कि मैंने आपको डाइग्राम बताई तो यहां पर जो वाल्टेश है ए और बी इस वाल्टेश की भी आप जगा सपेस अदी रहने दे इसको भी बाग में डिसकस करते हैं तो यह जो है A B केसाद connect है D C केसाद connect है D B केसाद connect है और B जो है वह A केसाद connect है Basically D को हम लोगोंने D वाला जो terminal है उसे हम लोगोंने 3 वार केसाद A B और C 3 वार केसाद connect कर दिया है अब हमारे पस क्या होते है यहां पर जो voltage है वो A B की विरासिक प्रडिस होने वाला voltage है यहां पर जो voltage है वो A C की विरासिक प्रडिस होने वाला voltage है similarly यहां पर अगर मैं different mod cash से line drop करूँ तो यह हमारा पास C का terminal था C से B तक भी तो कोई ना कोई wire है ना यह wire यहां तक भी connect है तो C से लेकि जो B तक का voltage है उस voltage को हमें BCB कहना चुछी है यह voltage हमारे पास कर्क्रीब बना जाता है voltage is equals to BC जिसे AB हम लोग ने रहने दिया यानि कि coils का internal voltage है दो coils AB, coil BC, BC और AC इनके voltage को अभी मैंने space रहने दिया इनके वज़न ही है कि coils के दर्में voltage होता है, वो voltage हमेशा होता है 400V यानि कि यह fix होगा, यह 400V होगा coil A और B के दर्में हमेशा जो voltage का difference है जो voltage produce होता है, वो 400V होता है similarly coil हमारे पास C और B जी, C का terminal, C का terminal, C दा जाकर B की terminal से connect हो जाता है इसमें भी आप D को मत consider करें कि यह D यहाँ पर है, बस आप D को देखें, D को छोड़ दें भी, D को हम लोग बाद में study करते हैं आप रहेगी बाद D, D को हम लोग यहां पर क्यों लाते हैं, हमने कहा था कि जो हमारा D है, यह हमारा चोथा terminal है, जो हमारी हर फाइल के साथ interlink होता है जब coil A को D के साथ link करते हैं, तो इनके दर्में जो voltage आता है, जिससे voltage A, D कहना चाहिए, यह तकरीबन 230V produce करता है similarly, हमारी coil C भी तो हमारी terminal D से connect है ना, तो यहां पर भी इन दोनों के यह तो coil A और D के दर्में हम पर produce होने वाला voltage है, चुक्कि D हमारा चोई एक fix terminal है, हमने कहा था हमारा चाहर टर्मिनल है, एक A, B, C और जो चोथा terminal था हमारे पास D आ जाता है, D जो के हमारी हर वाल के साथ कनेक्ट है, जब D को हम लोग A, A, Y के साथ कनेक्ट करते हैं, तो इन दर्मिनल के दर्मिना जो difference आता है, वाल difference हमारे पास 230 वोल्ट आ जाता है, इसके बार जो हम लोग B की बात करते हैं, तो हम क्या करते हैं, कि इसे यहां से नहीं कनेक्ट करके, बालकि यह तो पूरी line जो ह करते हैं, इसे अब हम लोग क्या करते हैं, कि हम D से एक line drop करते हैं, इस line को हम यहां तक ले आते हैं, और इस line को यहां से raise कर देते हैं, इस तरीके से, तो अब हमारे पस क्या होता है, कि जो D टर्मिनल ने उससे connect होने वाली यहां पर आकर खतम होती है, यहां पर नहां पर हम तो यहां पर जो वोल्टेश बीडी की तो यहां पर जो वोल्टेश बीडी की तो इसका वादलब तो यह हुआ कि एक टर्मिनल बी जो के हमारे पास चोथा टर्मिनल है वो हर कोई के साथ किनेंक्ट है तो उस टर्मिनल और उस कोई के इंदर जो वोल्टेश का डिफरंस हो गए यानि कि A और D के दर्मियान, A और D और C के दर्मियान, D और B के दर्मियान और D और A के दर्मियान यानि कि इस टर्मिनल से हर टर्मिनल के साथ जो कनेक्शन है इस टर्मिनल डी का जो हर कोई के साथ कनेक्शन है तो इस टर्मिनल से इस टर्मिनल तक का जो वोल्ट डिफरेंस है वो 230 है इस तर्मिनल का जो डी के साथ डिफरेंस है वो 230 है इसी तरह सी के साथ जो डी का डिफरें वो हमेशा 400 V होता है और इसी supply का हमाया फास यह तो circuit डाइग्राम थी अब इसको पढ़ने का मकसद के हम लोग इसी supply की पाढ़े हैं हम लोग इसी supply इस पाढ़े हैं कि सब्सक्राइब होता है कि आपको मालूम है कि आपको अपने घरों में बहुति इलेक्रिकल अप्लाइश उसकता है आपका सब्सक्राइब होती है उसमें क्या होता है कि हार कोईल पर जो वोल्टेज है वो इक्विली डिस्रिब्यूट हो जाता है सारा का सारा बर्डन एक ही कोईल पर नहीं आता बलकि आप अपने घुरों में जित्रा भी वोल्टेज यूज करें साररिं तो GEORGEWow में जाता है कि वोल्टेज करें होंका बल्टेज इन तीनों कोईल के आंदधी क्सक्मायदे । अनजिर की साइड आएं हमें के की यूज फोल्टेज पनी है तो हमने कि वेल्टेज करें o स्वां आप्पाट ही समेज समॉल होता है कि यह क्वाल्स हमें 230 वोल्ट दे देती हैं यह में इसी सप्लाइब का फाइदा होता है कि इस वोल्ट जो है तीनों क्वाल्स के में डिस्ट्रिब्यूट हो जता है हमारे एलेक्रिकल अप्लाइंस को हम लोग हद से ज्यादा भी इस्तमाल कर सकते हैं और उनके जलने का जो है खतरा भी नहीं होता कि हमारा सकेठ जो है वो ब्रेक्डाwn ना कर जाया सकते जो है वो टूतना जाएं जल ना जाया जाया जाता हल Beetexong ठीज के का जो है जलने का जैसे बी अनदेशा है वह किंशल ś辅 करते हैं यह वारे में उनों पर equally distribute हो जाते हैं जिसका हमें बहुत अदर advantage होता हैं